हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप सभी अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साईफाई स्टडी में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग class 10th science chemistry part का UP Board pariksha 2025 में आने वाले महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को यहाँ पे देखने वाले हैं। यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं स्टूडेंट्स, सभी प्रश्न Board exam 2025 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि यह सभी प्रश्न पिछले कई सालों में रिपीटेड प्रश्नों में से एक हैं। यह पिछले कई साल के पेपर से यहाँ पे जो प्रश्न लिए गए हैं, पिछले कई साल के रिपीटेड प्रश्न लिए गए हैं, तो इसलिए यह प्रश्न आपके Board exam 2025 के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसलिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा ताकि प्रत्येक प्रश्न को आप ध्यानपूर्वक समझ पाएँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है आपका, सल्फ्यूरिक अम्ल, जिसका रासायनिक सूत्र होता है एच टू एस ओ फोर, में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या है। फर्स्ट ऑप्शन है दो, सेकेंड ऑप्शन है माइनस चार, थर्ड ऑप्शन है माइनस टू और फोर्थ ऑप्शन है फोर। तो देखिए यहाँ पे सल्फ्यूरिक अम्ल आपको केवल नाम लिख कर देगा, हो सकता है कि वहाँ पे सूत्र न दे, ठीक है ना। तो सूत्र आपको सबसे पहले याद होना चाहिए, तभी आप हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या को जान पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इसमें हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन के जो परमाणुओं की संख्या है एच टू लिखा हुआ है ना, तो हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या दो है, ठीक है। हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कितनी है, दो। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फर्स्ट ऑप्शन में दो लिखा हुआ है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या दो होती है, ठीक है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर दो है, अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान है। फर्स्ट ऑप्शन है 6.3, सेकंड ऑप्शन है 7.2, थर्ड ऑप्शन है 5.2, फोर्थ ऑप्शन है 8.2। तो देखिए जो अम्लीय वर्षा होता है, अम्लीय वर्षा का जो जल होता है उसका संभावित पीएच मान 5.2 होता है। कितना होता है? 5.2। यह अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान होता है 5.2, ठीक है। I hope कि इस प्रश्न को भी आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तीन है, बेकिंग पाउडर को गर्म करने से कौन सी गैस निकलती है? फर्स्ट ऑप्शन है सीओ, सेकंड ऑप्शन है सीओ टू, थर्ड ऑप्शन है ओ टू और फोर्थ ऑप्शन है N A two C O three. तो जब बेकिंग पाउडर को गर्म करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड का यहाँ पे रासायनिक सूत्र दिया हुआ सी ओ टू, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सी ओ टू।
अगला प्रश्न प्रश्न नंबर चार है, मीठा सोडा, जिसे हम लोग खाने का सोडा भी कहते हैं या बेकिंग सोडा भी कहते हैं, उसका अणुसूत्र है। फर्स्ट ऑप्शन है N A C L, second option है N A two C O three, third option है एन ए ओ एच और फोर्थ ऑप्शन है N A H C O three और इसी को हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। तो मीठा सोडा पूछे, चाहे खाने का सोडा पूछे, चाहे बेकिंग सोडा पूछे, सभी एक ही हैं। और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वह होता है N A H C O three, यह उसका अणुसूत्र है, ठीक है ना। और इसको हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। अगला क्वेश्चन आपका प्रश्न नंबर पाँच है, पोटास एलम, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फिटकरी कहते हैं, का रासायनिक सूत्र है। फिटकरी आप इस नाम को सुने होंगे। पोटास एलम भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आपको पोटास एलम कोई फिटकरी कहते हैं, अगर आपको पोटास एलम दे देगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और गलत कर देंगे, तो इसलिए दोनों नाम आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है A L two S O four, second option है K two S O four, A L two S O three S O four का thrice twenty four H two O, third option है K two S O four, fourth option है K two S O four, A L two S O four का thrice into six H two O. तो देखिए जो फिटकरी का जो रासायनिक सूत्र होता है स्टूडेंट्स, वह होता है के टू एस ओ फोर, ठीक है ना, K two S O four A L two S O four का thrice into twenty four H two होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में आप देख रहे हैं, यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। यही फिटकरी का रासायनिक सूत्र होता है। I hope कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छः है, एंटीमनी है उपधातु, धातु, अधातु, अक्रिय गैस। यानी आपसे पूछ रहा है कि एंटीमनी क्या है, धातु है कि अधातु है कि उपधातु है कि अक्रिय गैस है। तो एंटीमनी स्टूडेंट्स उपधातु है। एंटीमनी क्या है, एंटीमनी एक उपधातु है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर सात है, निम्न में से कौन सी धातु अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित करती है? या इसी प्रश्न को ऐसे भी पूछता है कि अम्ल से हाइड्रोजन अलग करने वाली धातु है। फर्स्ट ऑप्शन है एफ ई, सेकंड ऑप्शन है पी टी, थर्ड ऑप्शन है सी यू और फोर्थ ऑप्शन है M G oblique Z N. तो देखिए जो हाइड्रोजन विस्थापित करने वाली इसमें से जो धातु है, जो कि हाइड्रोजन को अलग करने वाली धातु है अम्ल से, वह है आपका M G oblique Z N, ठीक है ना, मैग्नीशियम ऑब्लिक जिंक, ठीक है। तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह धातु से अम्ल को, ठीक है ना, यानी धातु में यह ऐसी धातु है जो अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करती है, यानी मैग्नीशियम और जिंक ऐसी धातुएं हैं जो अम्ल से हाइड्रोजन को क्या कर देती हैं, विस्थापित करके अलग कर देती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को पढ़ते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर आठ है, फफोलेदार कॉपर है।
फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे शुद्ध कॉपर, सेकंड ऑप्शन है कॉपर का अयस्क, थर्ड ऑप्शन है कॉपर की मिश्र धातु और फोर्थ ऑप्शन है कॉपर जिसमें दो प्रतिशत अशुद्धियाँ होती हैं। तो फफोलेदार कॉपर होता है कॉपर जिसमें दो प्रतिशत अशुद्धियाँ होती हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ है, मैट में मुख्यतः होता है। फर्स्ट ऑप्शन है F E S, second option है C U two S, third option है सी यू टू एस तथा F E S, fourth option है सी यू टू एस तथा F E two S three. तो मैट में मुख्यतः सी यू टू एस होता है, ठीक है, क्या होता है? सी यू टू एस। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दस है, कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है? यहाँ पे इस वर्ड पे ध्यान देना है, नहीं करती है। ऊपर अभी आपने एक प्रश्न देखा था जहाँ पे पूछ रहा था कि कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित करती है, और यहाँ पे पूछा हुआ है नहीं, तो नहीं पे ध्यान रखना है आपको। अब यहाँ पे यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है जेडएन, सेकंड ऑप्शन है एफ ई, थर्ड ऑप्शन है सी यू और फोर्थ ऑप्शन है एम जी। तो देखिए ऊपर अभी हम हम लोगों ने दो धातुओं को पढ़ा था जो कि अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करती हैं, जिसमें मैग्नीशियम का भी नाम था या डी वाला भी ऑप्शन था और जेडएन भी था। तो यहाँ पे तो यह दोनों होंगी नहीं, अब बचा बी और सी, इसी में आपका राइट आंसर छुपा हुआ है। तो यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि जो सी यू यानी कॉपर जो है वह अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं करती है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप कि एक से दस तक के सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में इतना ही। केवल दस-दस प्रश्नों की सीरीज आपके लिए हम लगातार तैयार कर रहे हैं ताकि आप उसे आसानी से लर्न कर सकें, ठीक है। तो आई होप कि सभी प्रश्नों को अच्छी तरह समझ गए होंगे और आप सभी विद्यार्थियों को एग्जाम के लिए all the best students. Video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।